उत्तर प्रदेश के उन्नाव के अजगैन थाना इलाके के जोलिम खेड़ा में एक नर्सिंग छात्रा ने आत्महत्या कर ली थी। अब इस मामले में पुलिस ने जय अम्बे अस्पताल के संचालक के खिलाफ मामला दर्ज किया है। दरअसल कुछ दिन पहले एक नर्सिंग छात्रा ने परेशान होकर आत्महत्या कर ली थी। बताया जा रहा है कि ये छात्रा जय अम्बे हॉस्पिटल में जॉब करती थी, लेकिन 22 तारीख को छात्रा को नौकरी से निकाल दिया गया था। वहीं जब 23 को छात्रा अपनी सैलरी लेने गई थी, तभी वहीं अस्पताल में काम कर रहे एक युवक से उसका झगड़ा हो गया। झगड़े के दौरान युवक ने छात्रा का फोन छीन लिया, जिसके बाद दोनों में झगड़ा और भी बढ़ गया। इससे तंग आकर छात्रा ने आत्महत्या कर ली। परिवार के लोगों का कहना है कि छात्रा का अस्पताल के ही एक युवक से प्रेम प्रसंग था। छात्रा युवक से अपना फोन देने की जिद कर रही थी। वो बार बार फोन पर मैसेज करके युवक को कह रही थी, अगर मेरा फोन नहीं दिया तो वो जहर खा लेगी या फिर आत्महत्या कर लेगी। मृतिका की मां ने बेटी की आत्महत्या करने के पीछे राधे और जय अम्बे हॉस्पिटल के मालिक को जिम्मेदार बताया है।
जय अम्बे हॉस्पिटल में मेरी लड़की काम करती थी। वहाँ झगड़ा हुआ बाईस तारीख का। और राधे चाह राधे बहुत प्यार करती रहे हमार बिटिया। और वो वजह से न नहीं फ़ोन फोड़ डाले हमार बिटिया फ़ोन छिना लेने। फ़ोनो छिना ना फ़ोन दीनी नहीं मेरी बिटिया का ना बिटिया फ़ोन करता माँ फ़ोन दे दो माँ फ़ोन दे दो। नहीं या तो मैसेज करे बार बार ना का मैसेज उठावे वो फ़ोन पर मैसेज भेज दी इनके फ़ोन पर यहाँ। तो हमारा फ़ोन दे दो नहीं तो हम कितो जहर खा लिया नहीं कितो तो फांसी लगा लिया पे। यहाँ तक हमार बिटिया मैसेज उनके फ़ोन पर कह चुकी रहे।
आपकी बेटी को हॉस्पिटल से कब निकाला गया?
बाईस तारीख का ना।
ये जय अम्बे हॉस्पिटल में जॉब करती थी। वहाँ बाईस तारीख को इनकी इन्हें नौकरी से निकाला गया। तेईस को ये अपनी सैलरी लेने गई थी। वहीं हॉस्पिटल में राधे से झगड़ा हुआ। राधे ने राधे ने इनका फ़ोन छीन लिया।
किस वजह से मतलब इन्होंने फांसी लगाई कोई बात पता चली अभी?
वो राधे की वजह से ही फांसी लगाई है।
इसको लेकर आपने पुलिस को सूचना दी?
हाँ।
वहीं नर्सिंग छात्रा की आत्महत्या के मामले में अजगैन पुलिस ने मृतका की मां की शिकायत पर अस्पताल के मालिक और प्रेमी के खिलाफ आत्महत्या के लिए उकसाने के मामले में शिकायत दर्ज कराई है। वहीं पुलिस ने अस्पताल संचालक और प्रेमी के खिलाफ मामला दर्ज कर पूरे मामले की जांच में जुट गई है।
थाना अजगैन में एक जय अम्बे अस्पताल है, इसमें एक लड़की काम करती थी, उसको अस्पताल के मालिक द्वारा निकाल दिया गया किन्हीं कारणों से। साथ ही साथ ये भी पता चला कि उस युवती का किसी अन्य युवक के साथ प्रेम संबंध था, जो कि उसी अस्पताल में काम करता था।
इस मामले में अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है। आगे की विवेचनात्मक कार्रवाई जारी है। जो भी तथ्य प्रकाश में आएगा उसके अनुसार कठोर विधिक कार्रवाई की जाएगी।
आपको बता दें कि जलीम खेड़ा की रहने वाली कविता, जिसकी उम्र 22 साल थी, उसने अपने ही घर में आत्महत्या कर ली थी। जब मृतका की बहन कंचन ने शव को देखा तो परिजनों को इसकी सूचना दी थी। बताया जा रहा है जय अम्बे हॉस्पिटल में काम करने वाले राधे नाम के शख्स का मृतिका से प्रेम प्रसंग था और युवक शादी का झांसा देकर मृतिका के साथ शारीरिक संबंध बनाता रहा था। लेकिन जब छात्रा ने शादी करने के लिए कहा तो राधे ने शादी करने से इनकार कर दिया और मृतिका को शारीरिक और मानसिक प्रताड़ित करने लगा था। वहीं एक दिन मोबाइल छीनकर हॉस्पिटल मालिक की मदद से नौकरी से भी निकलवा दिया था, जिससे मृतिका मानसिक रूप से परेशान हो गई थी और आखिरकार इससे तंग आकर सोमवार को उसने आत्महत्या कर ली। बता दें कि घटना के समय राम दुलारी अपने बेटे अभिषेक के साथ दुकान का सामान लेने के लिए दिल्ली गई थी। घटना के समय घर पर कविता और उसकी बहन किरण अकेली थी। अब अस्पताल संचालक और प्रेमी के खिलाफ मामला दर्ज होने के बाद घर वालों को उम्मीद है कि जल्द ही मृतिका को इंसाफ मिलेगी। Punjab Kesari टीवी के लिए उन्नाव से विशाल चौहान की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।